So hey guys, welcome back to another video of this channel. और आज ये हमारा human eye and colourful world जो कि क्लास टेंथ की फिजिक्स का लास्ट चैप्टर है, उसका सिक्स्थ पार्ट है। इस चैप्टर में हम अपनी स्ट्रक्चर ऑफ आई, उसके पार्ट्स जो होते हैं, उनके फंक्शंस और उसके बाद जो आई के हमारे विजन के डिफेक्ट्स होते हैं, तीनों मायोपिया, प्रेसबायोपिया और हाइपरमेट्रोपिया, ये हमने डिस्कस कर लिए थे। आज जो मैं स्टार्ट करना है, वैसे तो मैं ग्लास प्रिज्म स्टार्ट करना था, लेकिन उससे पहले एक छोटा सा टॉपिक है हमारे विजन के ऊपर ही कि हमारे पास दो आंखें क्यों होती हैं और एक क्यों नहीं। तो सबसे पहले उस पर एक थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं। क्या है आपका क्वेश्चन कि why do we have two eyes instead of one for vision. ठीक है, तो जब दो आंखें होती हैं, उसका एक आंख होने से बेटर एक कैसा आपका, उसका रोल क्या होता है और एक कैसा आपको विजन में हेल्प करती है। तो दो आंखें होने से हमें एक बेटर फील्ड ऑफ व्यू मिलता है, for providing a better field of view. ठीक है, आप अगर एक आंख से देखोगे तो आपको एक थोड़ा ही व्यू मिल पाएगा। ठीक है, एक आंख आपकी ये है मान लो, तो इससे अगर आप अपना व्यू आपका स्कैटर होगा, जो भी आपके आई से जितना आप गैदर कर पाओगे, सराउंडिंग्स को जितना देख पाओगे, तो मैक्स टू मैक्स आपका 150 डिग्री आप देख सकते हो विद वन आई ओपन। पर जब आपकी दो आईज हो जाती हैं तो 300 डिग्री तो नहीं हो पाता, लेकिन 180 डिग्री आप देख सकते हो। ठीक है, लेफ्ट टू राइट अगर आप खुद भी ऑब्जर्व करो, दोनों तरफ आप इजीली 180 डिग्री आपको व्यू मिलता है। पीछे का 180 डिग्री नहीं मिलता, लेकिन आगे का आपको इजीली देख सकते हो। तो इसलिए कि ज़्यादा तरीके ज़्यादा आप देख पाओ, इसलिए आपकी टू आइज होती है इंस्टेड ऑफ वन। अब क्योंकि हमारी दोनों आंखें आगे हैं, इसलिए हम सिर्फ आगे का ही देख सकते हैं, पीछे का नहीं देख सकते। कुछ एनिमल्स ऐसे भी होते हैं जिनकी साइड में आइज होती हैं। उसका रीज़न होता है कि पीछे पीछे मतलब जो साइड से वो उस तरफ का भी 180 डिग्री व्यू ले सकते हैं और उस तरफ का भी 180 डिग्री व्यू, जो मिला के 360 डिग्री हो जाता है। उसका रीज़न होता है कि उनके अपने एनिमीज से बचने के लिए। फॉर एग्जाम्पल रैबिट्स, रैबिट्स अगर आपने देखे हो या अगर आप अब एक बार सर्च करके ज़रूर उनकी फ़ोटो देखना, तो उनकी आइज़, जैसे अगर ये उनका फेस है तो यहाँ की तरफ होती है दोनों आइज़, और वो कुछ ऐसे, उन्हें फील्ड ऑफ व्यू मिलता है कि दोनों साइड वो इजीली देख सकते हैं, जिससे कि जिन एनिमल्स से जिन्हें उन्हें खतरा हो सकता है उनसे बच पाएँ।
सेकेंड पॉइंट क्या होता है हमारी दो आँखें होने का रेदर देन वन, कि दो आई होने से हम डिस्टेंस को इजीली जज कर सकते हैं, मतलब मोर एक्यूरेटली, मोर प्रिसिशन के साथ आप जज कर सकते हो। Judging of distances more accurately. अब आप अपने सामने पेन रखो और अपनी राइट I बंद करके देखो, आपको एक पेन एक जगह पे दिख रहा होगा। अगर आप अपनी राइट I को खोल के लेफ्ट आई को बंद करके देखो तो आपको दिखेगा कि पेन का जो सिचुएशन, जो पोजीशन थी पेन की, उसमें थोड़ा डिफरेंस आ गया। उसमें जो स्लाइटली डिफरेंट इमेज बनी है, क्योंकि आपके आईज थोड़े दोनों से एक सेंटीमीटर अलग है, मतलब बीच में डिस्टेंस है, उनका गैप है, वो दोनों अलग-अलग एंगल बनाती हैं और इसलिए हमारे ब्रेन को दो स्लाइटली डिफरेंट इमेजेस भेजती हैं, जिससे कि एक थ्री डायमेंशनल पिक्चर दोनों की मिला के आपका ब्रेन देख सकता है। अगर आप देखोगे तो आप दो शार्पन पेंसिल्स लो, दोनों एक एक हाथ में, और एक आँख बंद करके उन्हें मिलाने की कोशिश करो, आप देखोगे कि बहुत ही कम चांसेस हैं कि आपके दोनों पेंसिल्स की जो टिप है, जो उसकी लेड है, वो बहुत कम चांसेस हैं वो मिल पाएगी। लेकिन अगर आप दोनों, आँख खोल के, उनकी टिप मिलाने की कोशिश करोगे तो वो एक बेटर आपका एक्यूरेसी से दोनों मिल सकती हैं। ठीक है, क्योंकि जब हमारी दोनों आँखें खुली होती हैं तो we can जज the distance of pencil tip या फिर फॉर एग्जांपल किसी भी चीज़ का मोर एक्यूरेटली। ठीक है, अब जिन हमारे ह्यूमन बींग्स होते हैं या जो भी आपके ऐसे एनिमल्स होते हैं जिनकी आईज उनके सिर के सामने होती हैं, मतलब आँखें सामने की तरफ होती हैं, उन्हें कहते हैं स्टीरियोस्कोपिक विजन। ठीक है, जिससे कि वो आपका डिस्टेंस किसी भी चीज़ का मोर प्रिसिशन के साथ जज कर सकें। नेक्स्ट हमारा आता है ग्लास प्रिज्म। ग्लास प्रिज्म तो ये होता है आपके ग्लास प्रिज्म। ठीक है, आपने अपने फिजिक्स लैब में हो सकता है देखा हो या अभी अगर ना देखा हो तो ऐसे दिखता है ये ग्लास प्रिज्म, ट्रायंगुलर शेप में होता है ये। ठीक है, और इसका मेन काम होता है रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट का। Refraction of light glass prism के थ्रू अकर होती है। आप यहाँ ही देख सकते हो, ये जो इसका फिनोमिना है स्कैटरिंग ऑफ लाइट, ये एक बहुत मेजर फिनोमिना है आपके फिजिक्स में, और अभी जब हमारा Colorful World इसी टॉप इस चैप्टर में आगे बढ़ेंगे तो ये हमारा काम आएगा। अगर हम प्रिज्म की बात करें तो इसका एक ट्रायंगुलर सरफेस, ट्रायंगुलर शेप होती है, जिसमें एक हॉरिजॉन्टल जो लाइन होती है, इसमें जो बॉटम की तरफ होती है, जिसकी तरफ जिस पोजीशन पे रखा होता है वो टॉप से बिल्कुल पैरेलल होती है। जो आपका टॉप होता है ये पॉइंटेड एक एज होता है, और यहाँ पे जो एंगल बनता है that is the angle of prism.
ठीक है, ये जो हमने रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब के बारे में तो पढ़ा ही है, उसमें रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब में जो इमरजेंट रे होती थी, जो निकलती थी, वो इंसिडेंट रे के पैरेलल होती थी। ठीक है, अब ट्रायंगुलर ग्लास प्रिज्म में भी कुछ ऐसा ही होने वाला है, इसके फिनोमिना को भी हम पढ़ेंगे। बस ये पता होना चाहिए कि आपको जब इमरजेंट रे इंसिडेंट रे के पैरेलल थी वो तो हमारे ग्लास स्लैब के केस में, लेकिन इसमें जो इमरजेंट रे निकल के आएगी वो इंसिडेंट रे के पैरेलल नहीं होगी। ठीक है, बिकॉज जो इसके दो फेसेस हैं, इधर हो गया इधर हो गया, ये अपोजिट फेसेस हैं, ये आपस में पैरेलल नहीं है जहाँ पे रिफ्रैक्शन अकर होता है। इस वजह से हमारी जो दोनों रेज होती हैं, जो हमने इंसिडेंट की या फिर जो इमर्ज होके आई, वो पैरेलल आपस में नहीं होती। अब डिस्पर्जन ऑफ लाइट, अभी डिस्कस हम इसे कल ही करेंगे, आज बस मैं ये बता दूं कि एक जो स्पेक्ट्रम होता है वाइट लाइट का, वो क्या होता है कि जो हमारे सेवन कलर्स होते हैं विबग्योर के, violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red, इनका जब एक बैंड बनता है वाइट स्क्रीन पे, जब एक वाइट लाइट हमारे इस ग्लास प्रिज्म से होके जाती है, इसे हम स्पेक्ट्रम ऑफ वाइट लाइट कहते हैं। ये वाइट लाइट यहाँ से जा रही है, प्रिज्म पे पड़ रही है और विबग्योर में ही अपने सेवन कलर्स में स्कैटर हो रही है। It is known as spectrum of white light. ठीक है, अब जो डिस्पर्जन का पूरा टॉपिक है और आगे वाला प्रिज्म का नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। सो फिलहाल आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching this video. अगर आपका कोई भी सजेशन है so please comment down below. Subscribe the channel and stay tuned for later updates. Thank you.